लोगों की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में माइग्रेन की बड़ी समस्या है।
हाँ।
सर दर्द से जूझते हैं, किसी का एक साइड दर्द होता है, कोई कहता है पूरा सर भारी है। तो कुछ नुस्खे भी बताइए और इसकी जड़ भी बताइए क्यों होता है।
माइग्रेन माइग्रेन का शुरुआत कहाँ से होता है? आधा सिर दुख जाना, माइग्रेन हो जाना, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई बहुत बड़ी सिर की प्रॉब्लम है, ये होती है गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, पेट में गैस बन जाना। गैस क्या होती है कि जैसे ही इंसान कुछ खाता है, रात को लेट खा लिया, सुबह लेट खाया, मतलब वो चीज़ें जो होती हैं समय पे ना खाना, इससे क्या होता है पेट में गैस्ट्रिक प्रॉब्लम शुरू होता है, गैस बनना, एसिडिटी, एंजाइटी, ये चीज़ें जब होती हैं तो गैस बनकर गबार सा चढ़ता है सर को और सर फटने लगता है। अरे भाई सर फटने लगता है तो फिर इंसान क्या करता है, गोली खाता है कोई सर दर्द की तो नहीं ठीक होता, कई बार हो भी जाता है। लेकिन जब तक वो उल्टी नहीं कर लेता, वॉमिट नहीं कर लेता, खाया पिया निकल नहीं जाता, तब तक उसको चैन ही नहीं आता।
बिल्कुल।
दर्द तब उसको शांत होता है दस पाँच मिनट में जाके, फिर वो कहता है कि चलो थोड़ा नींबू पानी पी लें, थोड़ा ये कर लें, फिर उसको थोड़ा चैन मिलता है। तो ये जो सर दर्द की प्रॉब्लम है, ये सिर्फ एक रोग जो है ये पेट से शुरू होता है, लेकिन इसका जो इलाज है मैं आपको बता दूं। पहले तो आपकी रसोई घर में पड़ा है सौंफ, जीरा और अजवाइन, सौ ग्राम लीजिए, मतलब सारी चीज़ें पचास पचास ग्राम मिला करके डेढ़ सौ ग्राम बना के तवे पर रोस्ट कर लीजिए।
हम्म।
तवे पर रोस्ट करने के बाद इसमें दस ग्राम सिंधा नमक डाल के इसका पाउडर बना लो।
हम्म।
वो पाउडर जो है वो खाना खाने के तुरंत बाद लेना है, आधा सा चम्मच ले लो। ये वेट को भी मैनेज करेगा, ये वैसे भी ठीक रहेगा।
हम्म।
अब ये बात हुई है जो लोग माइग्रेन से या, या पेट की प्रॉब्लम से परेशान है, उसके लिए ये घर पे बनाकर खाएंगे, लगातार खाएंगे। ये नहीं है कि दो दिन खाया, चार दिन खाया, फ़र्क नहीं आया तो छोड़ दिया। ये आप दो तीन महीने कंटिन्यू लेंगे तो आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। और साथ ही अगर बहुत ज़्यादा पेन है, आप कहोगे कि गोयल साहब जान तो आज निकल रही है, आप तीन महीने का नुस्खा बता रहे हो, तो उनके लिए ये तो करते ही रहना है, ये तो करते ही रहना है सौंफ जीरा अजवाइन।
हम्म।
लेकिन उससे पहले आप हमारा जो संस्थान है वहाँ पे हमारे जो वैद्य जी बनाते हैं, वो बनाते हैं एक ब्रेन डोज कैप्सूल। अब ब्रेन डोज कैप्सूल जो है उसमें क्या डालते हैं, ये सारी फार्मूलेशन सरकार से, गवर्नमेंट से अप्रूव्ड हैं। तभी मैं बोलता रहता हूँ, ये लोग बनाते भी हैं, नहीं बनाते तो उनको ये पता चलता है कि गोयल साहब ने जो बोला है उसमें बात में दम है। नहीं तो कोई बता ही नहीं सकता कि हमने क्या डाला है, बताते भी नहीं लोग क्या डाला है, ऐसी दवाइयाँ देते रहते हैं। लेकिन मैं बता के ही देता हूँ, क्योंकि हमारे जो इंस्टीट्यूशन है, हमारी खुद की फार्मेसी है, उसी में बनती है चीज़ें, गवर्नमेंट से जीएमपी सर्टिफाइड है।
तो उसमें डालते क्या है, नंबर एक ब्रेन डोज कैप्सूल की बात कर रहा हूँ, जो दिमाग को शांति देता है, नींद अच्छी आती है, दर्द कंट्रोल होता है। जो रोज़ रोज़ गोलियां खाते थे उसमें कमी आती है। लोग आके बताते हैं कि इस महीने गोयल साहब हमें ना सर दर्द की गोली नहीं खानी पड़ी, दर्द ज़रूर हुआ था एक आध बार, लेकिन पहले जितना नहीं हुआ। ये फ़ायदा होता है इसका।
हम्म।
तो इससे इसमें डाला है एक तो प्रवाल की भस्म, प्रवाल जो मूंगा होता है उसकी भस्म, फिर इसमें मुक्ता शुक्ति पिष्टी, मतलब ये मोती की भस्म डाली जाती है, मुक्ता शुक्ति नहीं मुक्ता पिष्टी डाली जाती है जो मोती से बनती है। तो ये दो चीज़ें मेन प्रधान।
हम्म।
फिर इसके अंदर हम डालते हैं गोदंती भस्म। गोदंती भस्म जो है वो बॉडी के टेम्परेचर को नॉर्मल करती है, ये सबसे बेस्ट चीज़ है। और उसके साथ भी डाला जाता है अश्वगंध पाउडर। तो ये चार चीज़ों का जो मिश्रण है ये नर्वाइन टॉनिक का काम करता है, शरीर को ताकत देता है और दिमाग के अंदर जो दर्द रहता है उसको ख़त्म करता है। और इसके साथ हम देते हैं ब्रेन गज केसरी। ब्रेन गज मतलब हाथी, गज का मतलब होता है हाथी, हाथी के समान बल स्वरूप ये गोली मेडिसिन होती है, पीने वाली भी होती है, खाने वाली भी होती है, तो वो साथ में दी जाती है। तो ये जब हम पूरा पैक देते हैं ना, आप देखिएगा जो हमारा W W W dot Vaidwan dot com जो हमारा चैनल है अपना खुद का वेबसाइट है, आप उस साइट पे जाइएगा, साइट पे जा कर के माइग्रेन के बारे में आप देखिएगा और उस चीज़ को पढ़िएगा अच्छे से, ध्यान से देखिएगा उसके अंदर क्या क्या लिखा है। आप अपनी लैंग्वेज में पढ़ सकते हैं, ये नहीं है कि इंग्लिश लिखी है तो हिंदी में भी कन्वर्ट होता है, पंजाबी में भी होता है, कन्नड़ में भी, हर चीज़ में आप उसको पढ़े पढ़ेंगे, विश्वास करेंगे, फिर उसको लगेगा आपको कि ये मंगाना चाहिए। परिवार में बात करिए कि मैं मंगाने लगा हूँ, फिर जा कर के इसका ऑर्डर कीजिए। ऑर्डर करने से पहले एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, हम दवाइयाँ बेचते नहीं हैं, हम पेशेंट को अपना बनाते हैं। और अपना बनाने के लिए जो अभी बात कर रहा हूँ ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो लोग चुंधिया जाते हैं। तो वो देखना है अपने प्रिकॉशन कि परहेज़ क्या करना है, वो हमने वेबसाइट पे लिखा है, लोग लिखते नहीं हैं। मैंने लिखा है कि परहेज़, अगर ये चीज़ों का आप परहेज़ कर सकते हो तभी ऑर्डर करना, वरना पैसा और आपका समय बर्बाद होगा। तो आप ऑर्डर करने से पहले ये चीज़ें सारी अच्छे से देख करके ऑर्डर कीजिए। अगर आप वेबसाइट पे नहीं देख सकते या आपको उसके बारे में ज़्यादा नहीं ज्ञान है तो आप ये नंबर जो दे रखा है इस नंबर पे आप कॉल करेंगे, व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको उसका रिप्लाई आ जाएगा। अच्छे से बात करके फ्री मंगवाना, ऐसे पैसा ख़राब करने की ज़रूरत नहीं होती। तो बीमारी है उसका इलाज भी होता है।